हलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल मेरे यारो और भाई लोग कैसे हो सब बढ़िया तो दोस्तों ओपो का कलर ओएस 7 नवेंबर 20 को रिलीज होने वाला है काफी बढ़िया ओएस यह दिया जा रहा है तो उसका जो डिटेल स्पेक से ओफिशल अभी तब कुछ नहीं दि है कलर ओएस 7 नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारा 108 मेगा पिक्सल जो है हमारा MI Note 10 जो यह ओफिशियली रिलीज कर दिया गया है एंड मोर 48 आवर से हमारा Redmi Note 10 को रिलीज होने के लिए क्योंकि यह सबसे पहला स्मार्टफोन है जिसमें 108 मेगा पिक्सल दिया गया है एंड इसका प्राइसिंग रेंज भी सामने आ गया है काफी धाकत प्राइसिंग सेग्मेंट रखा गया है जो 6GB वाला वेरियंट है 6GB प्लस 128 वाला जो वेरियंट एंड जो हमारा पूरा हाई एंड वाला जो हमारा वेरियंट रखा गया है 8GB प्लस 256GB वाला जो वेरियंट रखा गया है उसका प्राइस सेग्मेंट रखा गया है 36,000 प्राइसिंग के यसाब से देखें तो काफी बढ़िया है यहाँ क्योंकि हमारा चो कैमरा है क्योंकि इसमें में फोकर इंग जो सबसे ज्यादा पावरफूल चीज यहां पर दिया गया है वह हमारा कैमरा क्योंकि यहां पर हमें 50x तक हमें digital zoom मेल जाता है जो पिक्चर क्वालिटी भी है वो भी काफी बढ़िया दिया जा रहा है जो हमारा MICC 9 Pro है वो ही हमारा Redmi Note 10 भी है जो उसके उपर भी में एक वीडियो बना चुका हूँ अगर आप अभी तक नहीं देखे हो सो उपर आए बटन पर क्लिक करो और जाके देख लो मेरे यारो सो काफी धाकट स्मार्टफोन है जो हमारा MI Note 10 है 6.47 इंचेस का डिस्प्ले यहां पर मिलता है जो डॉट नॉच डिस्प्ले हमें देखने को मिलता है AMOLED डिस्प्ले दिया जाता है इसमें MI Note 10 में 780 G वाला हमें Snapdragon का प्रोसेसर इसमें दिया गया है एंड जो बैटरी है वो तो काफी हाई-लेवल वाला बैटरी इस बार दिया गया है 5,230 mAh का बैटरी दिया गया है तो जो बैटरी इस बार बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया है क्योंकि अभी तक दूसरा कोई भी स्मार्टफोन नहीं आया 108 में पिक्सल वह भी इतना कम सेग्मेंट में 29,000 में से बहुत ही तबाई कैमरा से जो देखते हैं कैमरा उसका पावर कितना है 108 में पिक्सल तो दिया गया है सो आफ्टर फोन रिलीज होने के बाद उसका कैमरा का पावर पता चल जाएगा 108 में पिक्सल दिया गया है क्या वह वह वाके इतना क्वालिटी पिक्चर से लेता है या वह ही और नॉर्मल स्मार्टफोन के दरा निकलता है सो बाद मैं उसका चेक करते हैं नेक्स्ट हमारा रेडमी नोट एटी जो है उसका हैंस ओन इमेंच आ गया है सो फोन काफी बढ़े है इसमें भी डॉट नॉची दिया गया है डिस्पले 48 में पिक्सल का कैमरा इसमें दिया जाएगा सो के मैं आपर बात करते हैं पर फोर क्वार्ड कैमरा जमें मिलने वाला है यहां पर रेडमी नोट एट एट इमें चो यह यह शाओमी का पहला सीरीस जो हमारा MAH का बैटरी जो रेम रोम वाला वाला वेरेंट है 4G प्लस 64G वाला नॉर्मल वेरेंट के साथ यह आने वाला है सो प्रैसिंग सेग्मेंट में ज्याधा नहीं होने वाला है MI Note 8T का एराउंड हमारा वही 11000 से 14-13000 के अंदर इसका प्रैसिंग सेग्मेंट होने वाला है सो Quad Cameras भी मिल रहा है एंड जो प्रोसेसर है 600 वाला हमें Snapdragon प्रोसेसर हमें देखने को मिल जाता है Snapdragon 665 पर प्रोसेसर इसमें दिया गया है सो फोन काफी बढ़िया है एंड देखते हैं इसका Officially Release Date अभी तक तो फिलाल कुछ भी नहीं पताया गया है सो स्टील यह रूम्य और रूमर्स में इसका जो रिलीस डेट है सो जवसे उसका रिलीस डेट पता चलता है मैं आपको दूरंत बता दूंगा उसते पहले अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो तो कर लो मेरे यारो और वीडियो के साला कमेंड बॉक्स पर कमेंड कर देना मेरे यारो